शेहर के महाकालेशवर रोड पर सोमवार सुबह भगवान महाकाल के दर्शन करने जा रहे एक वृद्ध को आटो ने चपेट में ले लिया इस हाथसे में वृद्ध बुरी तरह घायल हो गया जिसे इलाज के लिए M.B. अस्पताल में बरती करवाया गया जहा इलाज के दवरान उसकी मौत हो गई जानकारी के अनुसार कानपूर निवासी रमेच चंडर टेलर नामक वृद्ध सोमवार सुबह पाच बजे अपने घर से महाकालेशवर मंदिर में दर्शन करने के लिए निकला लेकिन महाकालेशवर मंदिर के सामने वाली सड़क पार करते समय तेजगती से आ रहे एक आटो ने उसे अपनी चपेट में ले लिया इस दुरगटना में गंबिर गायल हो गया आसपास के लोगों और रहागिरों ने उसे अमबी अस्पेटाल में इलाज के लिए भरती कराया जहां इलाज के दौरान उसने दम तोड़ दिया परिजनों द्वारा अग्यात वाहन के खिलाब संबंदित थाने में मामला दर्च करवाया है जिस पर पुलिस ने मामला दर्च कर अपनी जान शुरू की है और शव का पोस्माटम कर शव परिजनों के सुपूर्द कर दिया है